नमस्कार, TRAINS AND TRAVEL में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज एक ही वीडियो में दो झलक हम आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। एक सीतापुर जंक्शन के प्लेटफॉर्म नंबर छः पर क्या ताज़ा स्थिति है और दूसरी हेमपुर क्रासिंग के पास का दृश्य, सीतापुर रोजा दोहरीकरण में क्या वहाँ पर चल रहा है काम, उसको दिखाएँगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्लेटफॉर्म नंबर छः पर जो फुट ओवरब्रिज है, एफओबी का काम, वो फ़िलहाल यहाँ पर तेज़ी से पूरा किया जा रहा है। रैंप ऐसी आपको दिख रही है सामने, स्ट्रक्चर खड़ा हो गया है। आयरन के जो पिलर्स हैं उनको यहाँ पर खड़ा कर लिया गया है और उसके ऊपर फिर एफओबी का जो स्ट्रक्चर है, सीढ़ियाँ यहाँ पर आएंगी या रैंप इस तरफ से दी जाएगी, उसको तैयार किया जाएगा। और शेल्टर का कार्य भी अभी तेज़ी से पूरा किया जा रहा है। यहाँ पर जो प्लेटफॉर्म नंबर छः पर ट्रैक सेकेंड एंट्री साइड पड़ा था उसको भी लिंक नहीं किया गया है। एक छोटा सा ये काम है जो रह गया है लखीमपुर वाले ट्रैक में और आगे इधर बुढ़वल की दिशा में उसको बाद में लिंक कर लिया जाएगा। अभी हाल ही में जब मेगा ब्लॉक हुआ था, पच्चीस तारीख तक कार्य चला है, चौबीस तक, चौबीस को फिर सीआरएस इंस्पेक्शन हुआ सीतापुर परसेंडी में, तो मुझे लग रहा था कि शायद चौबीस तारीख तक जब इधर ये कार्य किए जा रहे हैं, तेईस की रात तक कार्य चले हैं, तो शायद इसको लिंक कर लिया जाए, लेकिन अभी इधर का ट्रैक लिंक नहीं हुआ है। ये सीतापुर जंक्शन का आप देख सकते हैं, नाम लिखा हुआ है और सुबह का ये समय है। तो अभी प्लेटफॉर्म नंबर छः की तरफ जो छुटपुट कार्य रह गए, ख़ासतौर से एफओबी का और शेल्टर का, वो कार्य बाकी हैं। बाकी जो ट्रैक है उसी को लिंक करना अब रह गया है यहाँ पर, और धीरे-धीरे इस कार्य में प्रगति हो रही है, प्रोग्रेस हो रही है। यहाँ पर हम आपको नज़दीक से दिखाने की कोशिश करते हैं कि देखिए जो ट्रैक है अभी इसमें बैलास्ट वगैरह भी फिल होगा किस प्रकार से। देखिए सामने पैदल पुल प्लेटफॉर्म नंबर छः पर तैयार किया जा रहा है और जो ट्रैक है आप देख सकते हैं कंक्रीट के स्लीपर्स पर रेल्स बांध ली गई हैं, लेकिन अभी बैलास्ट वगैरह भी फिल किया जाना बाकी है। सामने शेल्टर आप देख सकते हैं, बेसिक स्ट्रक्चर खड़ा हो गया है, अभी इस पर छत लगाई जानी बाकी है और रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का कार्य भी प्लेटफॉर्म नंबर छः पर पूरा किया जाएगा। तो ये प्लेटफॉर्म नंबर छः से एक छोटा सा अपडेट, एक छोटी सी झलक थी। और ये अब हम पहुंच गए हैं हेमपुर क्रासिंग पर। सामने इधर जो ट्रैक जा रहा है रोजा की दिशा हो जाएगी, जहां पर आप देख सकते हैं दूर पे हम जूम करके दिखा रहे हैं आपको, ओएचई मास्ट जो हैं लगा लिए गए हैं महोली की दिशा में। कुछ मास्ट आपको लगे हुए यहाँ पर नज़र आ रहे होंगे, अभी हम आपको और करीब से दिखाते हैं। ये हेमपुर क्रासिंग आ गई है और यहाँ पर भी जो हाईवे है इस पर ये ऊपर फ्लाईओवर अभी बनना है, रेल ऊपरगामी सेतु जो होता है। तो यहाँ पर देखिए कितनी जाम लग गया है और ये हर दिन का अब सीन है। यहाँ पर लंबे लंबे जाम हेमपुर क्रासिंग पर अब डेली लगने लगे हैं। ये और हम नज़दीक से आपको दिखा रहे हैं हेमपुर क्रासिंग, सामने हेमपुर स्टेशन है इधर।
जहाँ पर जिसके सामने ट्रैक्शन सब स्टेशन बना हुआ है टीएसएस। तो अभी हेमपुर स्टेशन पर प्लेटफॉर्म वगैरह धीरे धीरे निर्माण हो रहा है और ये जो केबिन आ रही है सामने गेटमैन की, जिससे बूम संचालित होता है, ये भी टूटेगी। पीछे देखिए कंक्रीट स्लीपर्स रखे हुए हैं और आजकल बराबर अब निरीक्षण हो रहा है, यहाँ पर लोग आ रहे हैं क्योंकि रेल बेड यहाँ पर तैयार हो गया है। हम आपको दिखाते हैं अभी जूम करके, देखिए पीछे कंक्रीट के स्लीपर्स यहाँ पर सब पहुँच गए हैं हेमपुर क्रासिंग पे। और यहाँ से अब महोली के बीच जो कार्य है उसमें अब कार्य होना है, क्योंकि महोली से नेरी के बीच ट्रैक डालने का काम बहुत तेज़ी से पूरा किया जा रहा है। वहाँ पर कार्यों में अच्छी रफ्तार है और ये यहाँ पर जब फ्लाईओवर बन जाएगा तो ही जाकर इस जाम से मुक्ति मिलेगी। और अच्छी बात यह है कि इस पर कार्य शुरू हो गया है, यहाँ पर रोड बनाने का काम निर्माण जो है हाईवे का वो शुरू हो गया है, पूरा शाहजहाँपुर तक कार्य चल रहा है जगह जगह। तो ये अच्छी बात है कि बाईपास और जो सड़क है उसका कार्य जब होगा तो ये पुल जो है बन जाएगा, तो आने जाने में बहुत आसानी होगी। फाउंडेशंस यहाँ पर भी आप देख सकते हैं काफ़ी नज़दीक तक यहाँ पर देखिए इसको ढक दिया गया है। यहाँ पर भी आ, कुछ आएगा, मुझको लगता है बूम वगैरह भी शिफ्ट होगा, क्योंकि डबल ट्रैक जब बनेगा तो ये जो केबिन जिससे भी संचालित होते हैं बूम, ये टूटेगा, जिस पे सोलर छोटी सी ऊपर आप देख रहे हैं पैनल लगा हुआ है सामने, ये जो है इससे अभी गेट यहाँ का संचालित होता है बूम, ये टूटेगा क्योंकि डबल ट्रैक का जो अलाइनमेंट है इसी के पास आ रहा है पूरा। और पीछे जेसीबी आपको दिख रही होगी चलते हुए। काफ़ी ट्रैफिक जैम है यहाँ पर, अपनी गाड़ी को खड़े करना कहीं पर और जाकर के वीडियो बनाना भी बड़ा मुश्किल चुनौतीपूर्ण कार्य है। मैं फिर से एक बार कोशिश करूँगा कि हेमपुर आऊँ और उसका वीडियो आपको पूरा डिटेल्ड में देने की कोशिश करूँ। यहाँ पर ऊपर ये हमारी मेन लाइन जो भी चल रही है उसका ओएचई कार्य आप देखिए। साइड में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो कंक्रीट के स्लीपर्स यहाँ पर रखे गए हैं, पीछे भी एक केबिन आपको दिख रहा होगा जिस पर कुछ जंगली घास भी उगाई है। हम आपको और नज़दीक से अब दूसरे एंगल से दिखा रहे हैं, नज़दीक से इधर से आप देखिए ये रेल बेड आपको दिख रहा होगा जिधर से साइकिल आ रही है और जिस पर ये मोटरसाइकिल लेकर के भाई साहब जा रहे हैं। ये रेल बेड है जो महोली की दिशा में अभी जा रहे हैं, ये रोजा की दिशा में। और दूर पे आपको ऐसी मास्ट दिख रहे होंगे डाल लिए गए। कुछ फाउंडेशंस में अभी हेमपुर के पास यहाँ पर अभी नहीं पड़े हैं और फाउंडेशंस यहाँ पर तैयार कर ली गई हैं। ये हम आपको जूम करके दिखाने की कोशिश करते हैं। जहाँ पर देखिए कंक्रीट के स्लीपर्स रखे हैं, आपको सीमेंटेड बॉक्स जैसा छोटा सा दिख रहा होगा, वहाँ पर फाउंडेशन आएगी जिसमें वो एच मास्ट डाले जाएंगे। तो ये था एक छोटा सा अपडेट।